भारती जंता पार्टी वरिष्ट नेता गुरुजी राजुचंदेल ने आज पत्रकारों से बात करती हुए कहा कि पिछले दिनों मुखरजवी नगर में अवेद रूप से चलाया ज़ा रहे है आई-एस कोचिंग सेंटर में लगी भीशन आग और उसमें मारे गए प्रतिभाशाली चात्रों के साथ हुई इतनी बड़ी घटना के बाद भी दिल्ली की केजरिवाल सरकार के कान पर जू तक नहीं रहेंगी और दोबारा ओल्ड राजी नगर में इतनी बड़ी घटना हो गई जिसमें तीन प्रतिभाशाली चात्र समाग है और उनकी मौत हो गई दिल्ली की केजरिवाल सरकार इतनी अंदी भहरी हो चुकी है कि शेत्र में चल रहे अवेद बेस्मेंट में चल रहें टूशन सेंटरो पर लगाम नहीं लगा पा रहे हैं इन्हें ततकार प्रभाव से सुप्रिम कोट को रोक लगाई जानी चाहिए और जितने भी अवेद यूशन सेंटर बेस्मेंट में चल रहे हैं उन्हें बंद किया जानाची और इसके लिए के जिवाल की शिक्षा मंतर रुद्योग मंतर को इस्तिफा देना चाहिए क्योंकि दिल्ली सरकार के नाक के नीचे चल रहे है अवेद स्कूल कॉलेज जिन पर दिल्ली सरकार लगाम लगाने में नाकाम रही है और प्रतिबाशाली शात्रों की जीवन के साथ खिलवार कर रही है क्यात्रों इन अवे!